नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल का जवाब, how to select the best strategy. ये क्वेश्चन आप लोग मुझसे बहुत समय से पूछते आए हैं, कई सारे लोग पूछते आए हैं। जब भी कोई मेरा चैनल पर नया आता है खासकर वो पूछता ही है कि सर बेस्ट स्ट्रेटजी क्या है, मैं कैसे सेलेक्ट करूं कौन सी स्ट्रेटजी, क्योंकि मुझे पता है मेरे चैनल पे अराउंड थर्टी स्ट्रेटजीज हैं। तो कोई किसी को पसंद करता है, कोई किसी और को, लेकिन इतनी सारी स्ट्रेटजीज होने की वजह से कई बार लोगों के मन में कंफ्यूजन भी हो जाता है। तो उस कंफ्यूजन को मिटाने के लिए आज मैंने you know पूरी रिसर्च करके एक अच्छा सा प्रेजेंटेशन बना के, एक अच्छा सा टूल बना के आप लोगों के साथ प्रेजेंट कर रहा हूं, जिसकी मदद से आप ये जान पाएंगे कि क्या है बेस्ट स्ट्रेटेजी। साथ में मैंने एक सर्वे भी किया था आप सब लोगों के साथ, जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि आपकी फेवरेट स्ट्रेटेजी क्या है, तो उसके रिजल्ट्स मैं आपको बताऊंगा, और मेरी पर्सनल फेवरेट स्ट्रेटेजीज क्या हैं और क्यों है वो भी मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं एक मजेदार वीडियो को, जिससे आपको बहुत मदद मिलने वाली है अपनी एक बेस्ट स्ट्रेटेजी सेलेक्ट करने के लिए। तो सीधा जाके मैं ये बोल दूं एक दो तीन चार पांच ये बेस्ट स्ट्रेटेजी है, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि एक आदमी की बेस्ट दूसरे आदमी की बेस्ट हो ये जरूरी नहीं है। किसी को कुछ पसंद आएगा, किसी को कुछ और पसंद आएगा, किसी के क्राइटेरिया होंगे जो एक स्ट्रेटेजी से मैच करेंगे दूसरी से नहीं करेंगे, और वहीं पर किसी और के उस स्ट्रेटेजी से मैच करेंगे, किसी और से नहीं मैच करेंगे। तो इसलिए ये स्टेटमेंट है, one person's best may not be the best for another person. इसके अलावा जानने वाली बात यह है कि don't focus on returns alone to select the best strategy. अब लोगों को लगता है जिसमें बेस्ट रिटर्न्स आए वही बेस्ट स्ट्रेटजी है, तो जो भी इस ख्याल के साथ कि बेस्ट रिटर्न वाली स्ट्रेटजी मुझे मिल जाए स्ट्रेटजी ढूंढने निकलेगा, उसका जवाब वो जिंदगी भर ढूंढता ही रहेगा, क्योंकि उसे लगेगा जो वो स्ट्रेटजी कर रहा है उसके बेस्ट रिटर्न्स नहीं है, शायद किसी और स्ट्रेटजी में बेस्ट होंगे, चलो उसमें मूव करते हैं। उसमें मूव करने के बाद उसे लगेगा ओके शायद ये नहीं, इससे और भी कोई बेस्ट स्ट्रेटजी है, मुझे और अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे, वो फिर मूव कर जाएगा। तो जो लोग ये बार बार स्ट्रेटजी जंप करते रहते हैं और you know काफी सारी स्ट्रेटजी ट्राई करते रहते हैं, वो बेस्ट रिटर्न्स कभी कमा ही नहीं पाते, क्योंकि बेस्ट रिटर्न्स कमाने के लिए आपको डिसिप्लिन के साथ एक स्ट्रेटजी को अच्छे से कुछ समय देकर करना होता है, तो ही आप उससे रिटर्न्स निकाल सकते हैं। तो बेस्ट रिटर्न जरूरी नहीं, हाईएस्ट रिटर्न्स होते हैं। बेस्ट रिटर्न्स वो हैं जो कंसिस्टेंटली आप बना सके, यानी कि आप प्रॉफिट्स बनाएं और कंसिस्टेंटली बनाएं, वो आपके लिए बेस्ट रिटर्न्स हैं। नेक्स्ट डिस्क्लेमर मैं ये देना चाहूंगा कि अगर आप कोई ऐसी स्ट्रेटजी ढूंढ रहे हैं जो लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी हो, जिसमें आप सिर्फ एक्यूमुलेट करें और कई सालों बाद जाके बेचें, तो ऐसी कोई स्ट्रेटजी मेरे चैनल पर फिलहाल नहीं है और आज के वीडियो में भी मैं वो डिस्कस नहीं करने वाला हूं। तो अगर आप उसके लिए देख रहे हैं तो आप वीडियो यहाँ पे रोक सकते हैं। ये डिस्कशन है उन स्ट्रेटजीज पर जो मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, और मोस्टली मेरे चैनल पे जो स्ट्रेटजीज हैं वो है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर और ट्रेडर्स के लिए, जहां हम रेगुलरली प्रॉफिट बुक करते हैं। ऐसा नहीं कि हम एक्यूमुलेट करते हुए चलते हैं और कई सालों बाद जाके फाइनली बेचेंगे, वो वाली स्ट्रेटजीज यहाँ नहीं है। यहाँ पे हम रेगुलर प्रॉफिट बुकिंग जिनमें करते हैं, किसी में जल्दी करते हैं, किसी में थोड़ा देर में करते हैं, फ्रीक्वेंसी अलग अलग है, वो भी मैंने आपको टूल में दे दिया है किसमें कितनी फ्रीक्वेंसी एक्सपेक्ट करनी है, लेकिन हम प्रॉफिट बुकिंग जरूर करते हैं। तो इस चीज को ध्यान में रख के आगे का वीडियो देखिएगा। अब बेस्ट स्ट्रेटेजी के बारे में बात करने से पहले मैं अपने गुरुजी महेश चंद्र कौशिक जी का बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूंगा, क्योंकि उनके मार्गदर्शन के वजह से ही मैं और मेरे जैसे कई लोग इस स्टॉक मार्केट में सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाए हैं। तो जो भी स्ट्रैटेजीज आप यहाँ वीडियो में देखेंगे, जो मेरे टूल में देखेंगे, वो सब महेश सर की दी हुई हैं। कुछ एनहांसमेंट्स मैंने उसमें किए हैं, वो मेरे हैं, लेकिन स्ट्रैटेजी सब महेश सर की हैं। इसलिए पूरा पूरा धन्यवाद मैं उनको देना चाहूँगा। मैं हमेशा उनको धन्यवाद देता हूँ जब भी मुझे मौका मिलता है। तो आप लोग भी जो उनसे जुड़े हुए हैं उनको धन्यवाद देना मत भूलिएगा, क्योंकि जहाँ से आपको कुछ मिलता है, अगर आप उन्हें धन्यवाद वापस देते हैं तो आपको वहाँ से और मिलता है, प्यार मिलता है, रिस्पेक्ट मिलता है और you know हर चीज़ मिलती है। तो धन्यवाद देना मत भूलिएगा। तो थैंक यू महेश सर। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अपने कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और मेरा you know पूरा प्रेजेंटेशन कैसा लगा। थैंक यू. अब मैं बात करता हूँ अपनी फेवरेट स्ट्रेटजीज की। तो जैसा मैंने कहा, किसी एक का बेस्ट दूसरे का बेस्ट हो ज़रूरी नहीं है। तो मेरी जो फेवरेट स्ट्रेटजी है वो बेस्ड है रेगुलर इनकम पर, क्योंकि जैसा कई सारे लोगों को पता होगा मैं FIRE हो चुका हूँ, मतलब मैंने अपनी जॉब छोड़ दी है और मैं शेयर मार्केट से अपनी इनकम कमाता हूँ। तो मुझे एक रेगुलर इनकम चाहिए होती है, तो उसके बेसिस पे मैंने अपनी स्ट्रेटजी सेलेक्ट की है। तो ऐसा नहीं है कि ये बेस्ट है मेरे लिए तो हर किसी के लिए यही बेस्ट होंगी। आपका बेस्ट अलग है, मेरा बेस्ट अलग होगा। तो मेरे बेस्ट में आता है solar PKP, PKP 2.0, virtual house, monthly income strategy, ETF shop LIFO और relative strength strategy Premal Parekh. ये जो लास्ट की स्ट्रेटजी है इस पे मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया है, ना ही मैंने इसे टूल में शामिल किया है, क्योंकि ये मैं प्रेमल पारेख जी की स्ट्रेटजी को फॉलो करता हूँ। तो अगर आप उस स्ट्रेटजी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप प्रेमल पारेख को यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको वो मिल जाएगा। तो ये हो गई मेरी फेवरेट। इसके बाद अब बात करता हूँ results of survey for finding the favourite strategies. तो मैंने आप लोगों के साथ एक सर्वे किया था, वो दिखाता हूँ आपको और उसके फिर रिजल्ट्स आपको दिखाता हूँ। तो ये सर्वे मैंने आप लोगों से एक वीडियो के माध्यम से शेयर किया था और आपसे रिक्वेस्ट किया था कि आप अपना सर्वे भर के मुझे बताएं कि आपकी पहली फेवरेट स्ट्रेटजी क्या है, दूसरी क्या है और तीसरी क्या है, और साथ में कोई कमेंट हो तो आप दें। तो मैं सबका धन्यवाद करना चाहता हूं जिन लोगों ने भी ये सर्वे भरा है। तो उसके बेसिस पे मासेस की, मतलब ज़्यादातर लोग जो ये स्ट्रेटजीज यूज कर रहे हैं उसके हिसाब से क्या रिजल्ट्स आए हैं, कौन कौन सी टॉप फेवरेट हैं, अब उसके रिजल्ट्स दिखाता हूँ आपको। ओके, तो ये है रिजल्ट्स। सबसे ऊपर वो है जो सबसे टॉप की फेवरेट स्ट्रेटजी है। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रेटजी का नाम दिया है, काउंट ऑफ वोट्स कितने आए हैं और परसेंटेज टोटल वोट्स जो आए हैं उसका कितना परसेंटेज ये है। यहाँ पे आप परसेंटेज ऐड करने जाएंगे तो ये हंड्रेड से ऊपर होगा, क्योंकि मैंने तीन स्ट्रेटजीज लोगों से पूछी थी, पहली फेवरेट, दूसरी फेवरेट, तीसरी फेवरेट, और उसका कंसोलिडेटेड रिजल्ट मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो कई लोगों ने पहले पे ईटीएफ शॉप को सेलेक्ट किया, मेजॉरिटी ने, कईयों ने दूसरे पे, कईयों ने तीसरे पे सेलेक्ट किया, लेकिन उसका ओवरऑल जो रिजल्ट है वो यहाँ पे है। तो इस सर्वे में मुझे टोटल 615 रिस्पॉन्सेज मिले थे, उसके बेसिस पे ये नंबर्स हैं। ओके, तो ये जो आप देख रहे हैं स्ट्रेटजी का नाम और ये जो काउंट है वो टोटल जितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया उसमें से कितने लोगों ने इसे अपनी फेवरेट बताया, हो सकता है पहली बताया, दूसरी बताया, तीसरी, ओवरऑल इतने लोगों ने बताया है। तो 47% लोगों को ईटीएफ शॉप, लीफो और फीफो पसंद है। हाँ, एक और बात मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ, जैसे मैंने शुरू में कहा कि 30 स्ट्रेटजीज के करीब मेरे चैनल पे हैं, लेकिन सर्वे में मैंने पूरी 30 नहीं दी थी, मैंने वो स्ट्रेटजीज दी थी जिनके बारे में मुझसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिन पे सबसे ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, जिन पे ना के बराबर कमेंट्स आए उनको मैंने एलिमिनेट कर दिया, ये मान के कि जब कोई उसमें क्वेश्चन ही नहीं पूछ रहा तो शायद वो किसी की फेवरेट नहीं होगी। तो वो स्ट्रैटेजी जिनके बारे में सबसे ज़्यादा बात हुई है उनको मैंने शामिल किया था सर्वे में और उसके हिसाब से ये रिजल्ट्स आए हैं। कुछ स्ट्रैटेजीज जो कमेंट्स में लोगों ने मेंशन करी बार बार उनको भी मैंने यहाँ पे शामिल किया। जैसे कि आप सबसे नीचे देखेंगे एक बंदे ने भी किया है कंसोलिडेटेड ब्रेकआउट और ये हैं हमारे महेश सर। तो उनकी जो लेटेस्ट कंबल स्ट्रैटेजी है उसमें उन्होंने कंसोलिडेटेड ब्रेकआउट की बात करी है, जिसपे मैंने अभी तक वीडियो नहीं बनाया, तो अगला वीडियो उसी पर होने वाला है। तो जो लोग वेट कर रहे हैं, अब मेरी रिसर्च इसके बाद शुरू होगी, क्योंकि इस वाले वीडियो के लिए काफ़ी रिसर्च करके ये सारा गैदर करके you know एक कंडेंस फॉर्म में जो आप समझ सके वो बनाने में भी काफ़ी टाइम लगा। लेकिन अब ये पूरा हो गया तो इसके बाद मैं उस कंबल स्ट्रेटेजी पे फोकस करने वाला हूँ जिसमें महेश सर ने कंसोलिडेटेड ब्रेकआउट निफ्टी 500 स्टॉक्स के लिए बताए हैं। ओके, तो यहाँ पे टॉप फेवरेट है ईटीएफ शॉप, फिर है share genius swing trading SST, फिर पीकेपी, फिर FIRE शॉप, फिर Darvas box strategy, buy low sell high. तो आप पूरा देख सकते हैं किस तरह से ये डिक्रीजिंग सीक्वेंस में है फेवरेट के हिसाब से लोगों का। तो ये हो गया सर्वे के हिसाब से लोगों ने क्या फेवरेट बताया है अपना। अब बात करते हैं कि आप अपना फेवरेट कैसे चूज कर सकते हैं। फेवरेट इन द सेंस कि कौन सी स्ट्रेटजी आपके लिए फेवरेबल रहेगी, उसके लिए कुछ जरूरी चीजें हैं जो आपको ध्यान में रख के स्ट्रेटजी सिलेक्शन करनी है। तो मैं उसकी बात करता हूँ। ऑलराइट, तो मैंने यहाँ कुछ पैरामीटर्स बनाए हैं जिनको इस्तेमाल करके आप अपने लिए बेस्ट स्ट्रेटजी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला पैरामीटर है कैपिटल कितना है आपके पास। कुछ लोगों के पास कम कैपिटल होता है, किसी के पास बहुत ज्यादा कैपिटल होता है। तो ऐसा नहीं है कि कम कैपिटल वाला भी बहुत ज्यादा कैपिटल वाली स्ट्रेटेजी कर सकता है, क्योंकि बहुत ज्यादा कैपिटल जिसके पास है वो तो ऑलमोस्ट सारी स्ट्रेटेजी कर सकता है, लेकिन जिसके पास लिमिटेड कैपिटल है उसको कुछ ही स्ट्रेटेजी you know वो कंफर्टेबली कर सकता है। तो सबसे पहला फैक्टर आता है कितना कैपिटल है। दूसरा है रिस्क एपेटाइट। तो आप रिस्क कितना ले सकते हैं, आप वॉलेटिलिटी मार्केट की कितनी सह सकते हैं, क्योंकि देखिए कोई भी स्ट्रैटेजी 100% फुल प्रूफ नहीं है। ये शेयर मार्केट है, यहाँ पे मार्केट गिरता है, मार्केट उठता है, तो वो चीज़ वॉलेटिलिटी कहलाती है कि कितना गिर रहा है कितना उठ रहा है। तो आप उसे कितने अच्छे से सह सकते हैं उसको कहते हैं रिस्क एपेटाइट। तो उसके बेसिस पे मैंने you know जो टूल में दिया है आपको, आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपकी रिस्क एपेटाइट क्या है और कौन सी स्ट्रैटेजी आपको सूटेबल रहेंगी। फिर तीसरा फैक्टर है time required to use the strategy. अब हो सकता है किसी के पास डेली शेयर मार्केट में काम करने का टाइम हो, किसी के पास वीक में एक बार हो, किसी के पास पंद्रह दिन में एक बार हो, किसी के पास महीने में एक बार हो। तो उसके हिसाब से भी स्ट्रैटेजी को मैंने डिफाइन किया है और कैटेगराइज किया है कि कितना टाइम आप मार्केट को दे सकते हैं। और चौथा है प्रॉफिट बुकिंग फ्रीक्वेंसी। कुछ स्ट्रैटेजीज में हम इन्वेस्ट करते रहते हैं और देर में प्रॉफिट्स आते हैं क्योंकि उसमें टारगेट्स बड़े होते हैं, और किन्हीं और स्ट्रैटेजीज में टारगेट छोटे होते हैं इसलिए उसमें जल्दी प्रॉफिट बुकिंग आती है। तो उसके हिसाब से भी मैंने टूल में कैटेगरी दी है कि प्रॉफिट बुकिंग की फ्रीक्वेंसी क्या है।
तो आइए अब वो टूल देख लेते हैं जिसकी मदद से आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी स्ट्रैटेजीज आपके लिए बेस्ट सूटेबल है। ओके, तो ये गूगल शीट मैंने बनाई है जिसका नाम है strategy selection fire in India. तो इस गूगल शीट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। जब आप इस शीट को खोलेंगे, लैपटॉप पे खोलना प्रेफर कीजिए, लेकिन अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है, मोबाइल है, तो इस लिंक को कॉपी करके मोबाइल के क्रोम ब्राउजर या जो भी ब्राउजर आप यूज करते हैं उसमें खोलिए। गूगल शीट अगर आपके उसमें इंस्टॉल्ड है मोबाइल में, उसमें मत खोलिएगा, क्योंकि जो इसमें मैंने स्लाइसर दिए हैं जिससे आप फिल्टर कर सकते हैं वो मोबाइल की शीट्स ऐप में नहीं चलेंगे। इसलिए इसे आपको ब्राउजर में ही खोलना है, चाहे लैपटॉप पे हो चाहे आपके मोबाइल में हो। तो इसे यूज कैसे करना है, बेसिकली टॉप में मैंने बताया है कैपिटल रिक्वायरमेंट कैसे मैंने कैटेगराइज किया है। लो कैपिटल है जिसके पास 10 से पचास हजार है, ten thousand to fifty thousand. Medium capital means fifty thousand to one lakh, high capital is one lakh to five lakh and highest is five lakh plus, ठीक है। उसके हिसाब से यहाँ पे स्ट्रेटजीज कैटेगराइज हैं। देखिए सबसे पहला कैपिटल रिक्वायरमेंट है, तो ये पहला फिल्टर होगा। अभी कैसे लगाना मैं बताता हूँ। दूसरा यहाँ पे मैंने बताया है प्रॉफिट बुकिंग फ्रीक्वेंसी, स्लोअर जो सबसे स्लो है इनमें, अप टू वन ईयर और मोर, जिसमें एक साल तक लग सकता है या एक साल से ज्यादा लग जाता है प्रॉफिट बुकिंग में, क्योंकि उनमें टारगेट्स बड़े होते हैं या फिर वो उस तरह से काम करने का उनका स्टाइल अलग होता है। फिर है स्लो, जिसमें एक साल में कई बार प्रॉफिट बुकिंग आती है। फिर है फास्ट, जिसमें वंस इन अ मंथ तो आ ही जाती है, और फास्टर जिसमें एक से ज्यादा बार मंथ में प्रॉफिट बुकिंग यूजुअली आती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या क्या कॉलम दिए। कैपिटल रिक्वायरमेंट जैसे मैंने बताया लो, मीडियम, हाई। सबसे ऊपर लो वाली दी है आपको, फिर मीडियम, फिर हाई और फिर हाईएस्ट। फिर है स्क्रिप्ट टाइप रिस्क फैक्टर। तो जैसे मैंने बताया रिस्क एपेटाइट आपकी जरूरी है डिफाइन करना कि आप रिस्क कितना ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने रिस्क डिफाइन किया है कि आप अगर ईटीएफ्स में करते हैं तो आपका रिस्क सबसे कम होता है, अगर आप म्यूचुअल फंड्स में करते हैं तो रिस्क उससे थोड़ा ज्यादा होता है, लेकिन अगर आप स्टॉक में करते हैं तो सबसे ज्यादा रिस्क होता है। तो उस हिसाब से रिस्क एपेटाइट देख लीजिएगा आप। तो यहाँ आपको सिर्फ स्टॉक्स वाली स्ट्रेटजी मिलेंगी, सिर्फ ईटीएफ्स वाली मिलेंगी, म्यूचुअल फंड और ईटीएफ दोनों में जो कर सकते हैं वो मिलेंगी, और कुछ हैं जो ईटीएफ और स्टॉक के कॉम्बो पे चलती हैं, वो स्ट्रेटजी है यहाँ पे। फिर है फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रेड्स, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा आप कितना टाइम दे सकते हैं मार्केट को, आप अगर डेली करना चाहते हैं, आप सेवन डेज वाला देखना चाहते हैं, आप फिफ्टीन डेज वाला देखना चाहते हैं, या फिर मंथ में सिर्फ एक बार आपको करना है वो वाला देखना चाहते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पे मैंने दे रखा है। फिर स्ट्रेटजी का नाम है, और इनमें से कुछ कलर्ड हैं स्ट्रेटजी, तो जो मैंने आपको सर्वे रिजल्ट दिखाए, जो लोगों की फेवरेट हैं, टॉप फेवरेट, उनको मैंने कलर कर दिया है। और फिर है टाइप, तो ये स्ट्रेटजी किस टाइप की है, किस बेसिस पे चलती है, वो मैंने यहाँ डिफाइन किया है शॉर्ट में। ऑफ कोर्स पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ लिखना पॉसिबल नहीं है। अगर आपको किसी स्ट्रेटजी का पूरा डिस्क्रिप्शन जानना है जिसे आपने देखा नहीं है, उसका वीडियो का लिंक मैंने यहाँ पे दे रखा है आपको, ओके।
तो पूरा वीडियो वॉच करके आपको पूरी स्ट्रैटेजी समझ में आ जाएगी, लेकिन शॉर्ट में क्या है उस स्ट्रैटेजी का टाइप वो दिया है मैंने यहाँ। नेक्स्ट मैंने आपको दिए हैं प्रॉफिट टारगेट। तो किस स्ट्रैटेजी में कितने प्रॉफिट टारगेट हैं, किसी में डिफाइंड है जिसपे हम you know से 25% पे यहाँ निकल जाते हैं, यहाँ not defined क्योंकि इसमें कम ज्यादा हो सकता है बेस्ड ऑन द strategy. फिर है प्रॉफिट बुकिंग फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे जो मैंने ऊपर डिफाइन किया स्लोअर, स्लो, फास्ट, फास्टर, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर इन स्ट्रेटजीज के वीडियो लिंक हैं, कई स्ट्रेटजीज के मैंने मल्टीपल वीडियोस बनाए हैं, लेकिन जो लेटेस्ट वीडियो है वो मैंने यहाँ पे आपको दिए हैं। अगर आपको कोई स्ट्रेटजी वाकई पसंद आती है, आप स्ट्रेटजी के नाम से मेरे चैनल पे सर्च करेंगे तो उसके सारे वीडियोस आपको दिख जाएंगे। फिर यहाँ पे मैंने दिए हैं गूगल शीट के लिंक। तो कुछ स्ट्रैटेजीज के लिंक जो मैंने पहले बनाए थे वो फ्री हैं और कुछ जो लेटेस्ट मैंने बनाए हैं वो पेड हैं। तो जो पेड हैं उनको मैंने कलर किया हुआ है ताकि आपको देखते ही पता चल जाए ओके ये वाला पेड है, ये वाला फ्री है। फिर नेक्स्ट मैंने यहाँ पे बताया है कि स्ट्रैटेजी का बाइंग क्राइटेरिया क्या है, किस कंडीशन में हम उसे बाय करते हैं, क्या बाय करते हैं और सेल कब करते हैं। ठीक है, तो वो सारा ब्रीफ में आपको पता चल जाएगा कि कौन सी स्ट्रेटजी में क्या करते हैं। तो इस स्ट्रेटजी को यूज करने के लिए आपको इसकी कॉपी वॉपी कुछ नहीं बनानी। यूजुअली you know जब मैं आपकी कोई गूगल शीट बनाता हूं आपके लिए तो आपको उसे फाइल में जाके मेक अ कॉपी करना होता है। यहाँ पे वो डिसेबल्ड है क्योंकि इसकी कॉपी बनाने की आपको जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपको सिर्फ इसे रेफरेंस के लिए यूज करना है। तो इसे यूज कैसे करना है, वैसे तो सब कुछ आपको यहाँ व्यू में दिख रहा है, लेकिन आपको अगर फिल्टर आउट करना है, फॉर एग्जाम्पल आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो लो कैपिटल स्ट्रैटेजीज ही देखना चाहते हैं क्योंकि आपका कैपिटल 10 से पचास हजार के बीच में है, तो यहाँ पे जाके जो स्लाइसर दिया है यहाँ जाइए, देखिए सब कुछ सिलेक्टेड है। अगर आप क्लियर पे दबाएंगे सब कुछ, कुछ भी सिलेक्टेड नहीं है। अब मैं लो सेलेक्ट करता हूं तो ओके करने के बाद सिर्फ लो वाले जो हैं वो अब मुझे दिख रहे हैं। ठीक है, इससे क्या होगा, सिर्फ आपको वही दिखेंगे जो आप देखना चाहते हैं। अब लो में भी आप चाहते हैं कि you know script सिर्फ ईटीएफ्स वाले दिखें, अगेन आप क्लियर कर दीजिए, ईटीएफ सेलेक्ट कीजिए, ओके दबाइए। अब सिर्फ वो स्ट्रेटेजी दिख रही है जिसमें लो कैपिटल में और सिर्फ ईटीएफ में काम किया जा सकता है। तो इस तरीके से आप अपनी स्ट्रेटजीज को नैरो डाउन कर सकते हैं और सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपके लिए बेस्ट स्ट्रेटेजी क्या है। तो इस स्लाइड को याद रखिएगा। सबसे पहले कैपिटल आपको पता होना चाहिए आपके पास कितना है, कितना आप यूज करना चाहते हैं उसके हिसाब से। फिर रिस्क एपेटाइट, क्या आप ईटीएफ में करना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड्स में करना चाहते हैं या स्टॉक्स में करना चाहते हैं। और फिर है टाइम रिक्वायर्ड, आप कितना दे सकते हैं समय मार्केट को, तो स्ट्रेटजी में कितना टाइम लगेगा उसके हिसाब से। और फिर प्रॉफिट बुकिंग क्या एक्सपेक्ट करनी है, किसमें जल्दी प्रॉफिट बुकिंग होती है, किसमें टाइम लगता है। इन चारों फैक्टर्स के हिसाब से आप नैरो डाउन करके अपनी स्ट्रेटजी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसका वीडियो डिटेल में देख सकते हैं और उसकी गूगल शीट जो है अगर वो पेड है तो यहाँ से ले सकते हैं, अगर वो पेड नहीं है, फ्री में अवेलेबल है, तो आप सीधा जाके उसकी कॉपी बना सकते हैं और यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये प्रयास आपके काम आएगा, इससे आपको आसानी होगी स्ट्रैटेजीज को सिलेक्ट करने में और अपनी जर्नी 2024 में स्टार्ट करने में कि कहाँ कहाँ आप अपना पैसा लगाना चाहते हैं। और एक और बात मैं हमेशा कहता हूँ लोगों को, जैसे कि हम डाइवर्सिफाई करते हैं अलग अलग स्टॉक्स में, उसी तरह हमें डाइवर्सिफाई करना होता है अलग अलग स्ट्रैटेजीज में भी, क्योंकि किसी मार्केट कंडीशन में एक स्ट्रैटेजी चलती है, दूसरी नहीं चल रही होती है, वही स्ट्रैटेजी फिर किसी और मार्केट कंडीशन में चलने लग जाती है। तो ताकि हम हर मार्केट कंडीशन में प्रॉफिट्स कमाते रहें, इसलिए आप अपनी स्ट्रैटेजीज को भी डाइवर्सिफाई जरूर कीजिएगा। सिर्फ एक स्ट्रैटेजी पे सारे पैसे मत लगा दीजिएगा। हाँ, आपका कैपिटल बहुत छोटा है तो आप ज़्यादा नहीं कर सकते, लेकिन अगर कैपिटल अच्छा खासा है आपके पास तो ज़रूर ज़रूर डाइवर्सिफाई कीजिए। एक ही स्ट्रैटेजी के भरोसे अपना पोर्टफोलियो मत बनाइएगा। और बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजी भी नहीं, ये नहीं कि सारी की सारी स्ट्रैटेजी कर रहे हैं, उससे तो आपके दिमाग में खिचड़ी बन जाएगी, उनको मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा। तो आइडियली जैसे आपने देखा मेरा पाँच छह स्ट्रैटेजीज मैंने अपनी रखी हुई हैं जो मेरी फेवरेट हैं, उन्हीं में मैं अपना सारा फोकस ला रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारी स्ट्रैटेजीज करना किसी के एक बंदे के बस की बात नहीं है, बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, डिस्ट्रैक्शन हो जाता है। तो पाँच छह स्ट्रैटेजी मैक्सिमम रखना सेफ है, लेकिन सिर्फ एक रखना सेफ नहीं है। तो कैपिटल अगर आपका ठीक ठाक है, अब कैपिटल बहुत कम है तो ऑब्वियसली एक स्ट्रैटेजी पे आपको रखना पड़ेगा, लेकिन कैपिटल जब आपका ठीक ठाक हो जाए, अगर आप शुरुआत ही ठीक ठाक से कर रहे हैं तो ज़्यादा रखिए। अगर आप शुरुआत करें लो कैपिटल से, तो जैसे जैसे कैपिटल बड़ा हो आप अपनी स्ट्रैटेजी को भी डाइवर्सिफाई कीजिए। तो ये टूल हमेशा आपको अवेलेबल रहेगा, कोई नई स्ट्रैटेजीज आती हैं मैं इस टूल में डाल दूंगा ताकि आप उन स्ट्रैटेजीज को भी फिल्टर आउट कर सके अपने हिसाब से। Thank you दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए, और इस टूल को यूज़ कीजिए और अपनी स्ट्रैटेजीज का सिलेक्शन कीजिए। नमस्कार दोस्तों।